दुनिया की बड़े अरब पतियों में से एक और माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर बिल गेट्स ने प्रधान बंत्री नरेंद्र मूदी का एक इंटर्व्यू लिया है वाँ बाई वाँ इस इंटर्व्यू में पीम मूदी और बिल गेट्स के बीच आर्टिफीशल इंटेलिजेंस यानि की ए आई से लेकर बारत में हो रही डिजिटल क्रांती तक कई मुद्धों पर चर्चा हुई ठीक है जी भारत पूरे दुनिया में नाम क्यों इतना कमा रहा है और सब उनकी तरफ क्यों जा रहे है जलवा है हमारे कंट्री को कैसे देखा जाता बाहर की कंट्री में या कोई नामवर श्रक्सित पाकिस्तान में आना पसंद करती है हर्गिज नहीं कोई पसंद नहीं करत एक बार और भारत की तारिफ कर दो यह वीडियो को देखे के अपने आपको कोशे की कि मैंने भारत की तारीफ की क्यों भारत पिछले कुछ हरसे से हर मुल्क हर जो देश है वो यही चाहरा है कि वह भारत के अंदर आकर इंवेस्मेंट करें जोस्तों जिस तरीके से भारत का डिप्लोमेटिक डंक का पूरी दुनिया में बज़ रहा है मुदी जी बता रहे हैं कि बच्चा को पैदा होता है तो अपनी मां को आई बोलता है का कान खोल कर सुनो हमारे देश में मा को आई बोलते हैं माता को बहुत से राज्यों में भाषा बिलते हैं अब मैं कहता हूं हमारे यह बच्चा पैदा होता है तो आई पी बोलता है ए-ई भी बोलता है अफिजा खलीबाद साइंस और टेक्नोलोजी पर अपना ग्यान देगी वो भी जहालत से बरपूर और आईटी की या टेक्नोलोजी की दुनिया में इतना काम हो रहा है लेकिन हम गाये, बक्रिया, कट्टों की बातों से बाहर नहीं आ रहे और तो और हमारी सेटिंग गर्मेंट के मिनिस्टर्स टीवी पर बैटके ऐसे सी बातें कर देते हैं कि हमें मेरे ख्याल से को कार्टून नेटवर्क की कमी मैसूस नहीं होती हमारी कंडीशन ये है कि हम रोटी के लिए आठे के लिए दर दर के टोकरे खारें अब बुकें नंगों कंगलों पाकिस्तानी हो लेकिन दूसरी तरफ इंडिया डिवैलप कर रहा यहीं तो क्यामत है जैसा कि आपको पता है कि मोदी जी की और बिल गेट्स की जो मीटिंग थी वो पूरे संसार के अंदर सुर्कियों का विशे बन चुकी है मतलब सब पूरी दुनिया के अंदर इसके उपर आर्टिकल चप रहे हैं कोई अपनी तरफ से पॉजिटिव नीच चाप रहा है कोई नेगेटिव नीच चाप रहा है लेकिन हमारे पडोस में एक बुका नंगा कंगला मुल्क भी है उस मुल्क का नाम है पाकिस्तान और पाकिस्तान के अंदर भी ये मीटिंग चर्चा का विशे बनी हुई है और पाकिस्तानी तो आश्माण से उत्रे हुए इश्वेचल जाहिल हुए, जो सिरफ हिंदुस्तानी को कराते हैं । और मनोरंजन करने के लिए अपनको चलाओंगा पकिस्तान। तो दो गिना देर के चलते हैं पकिस्तान। चल, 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 चल.. जितनी पहले दी जानती थी अब नहीं दी जाती जिस नजर से देखते हैं हमें बुरी नजर से देखते हैं विलगीर्ट साब वो है जिनकी मिसाल हम ये सुनते होते थे के वो रास्ते में चल रहे हो और जेव में से पैसे निकाल रहे हो और कुछ पैसे नीशे गर जाएँ तो उनके पास इतना टाइम नहीं है कि उन पैसों को उठा ले तो उन्होंने पाकिस्तान के इमरान खान साब को जब मुखत के वजिर आजम थे तो उनें ज्वाब नहीं दिया मतनब उन्हें पता है कि इस मुलक में क्या चल रहा है और क्या मामलात है सिवसाइड लिए है सुनते जाएए फैमिनिस्टर की मुलाकात थी उसके अंदर क्या बाते हैं हमें क्या सीखना चाहिए और क्या लगता है टिकनालोजी के ओपर इंडिया जी सरी के से आगे निकल रहे जी सीखने वाली जो बात की बड़ी मज़ेगी बात की है इंडिया में कोई बच्चा पैदा होता ही, मूदी जी बता रहे हैं कि बच्चा कोई पैदा होता है, तो अपनी माँ को आई बोलता है, मतलब हम अधर अम्मी जान बोलते हैं, अधर आई बोला जाता है, लेकिन उधर उन्हों ने एक चीज़ और साथ बड़ी मज़े की जोड बहुत आगे निकले उनका मकसद ये था बटा हिंदुस्तानी बच्चा हो आईके साथ AI भी बोलनेगा लेकिन दो तुह नुLE SIMS फॉट यहाद जाट जाट बोलता न करने थैं और बड़ाने नहीं शूरा हको अपने पाकिस्तान मुलक के में पाकिस्तान करेंगे मुल्क के बारे में ब remained Let us करेंगे कि मैक्रोसोफ का ओनर है अब देखेंगे कि वह इंडिया में जा रहा और इंडिया के ता Сп만 कि रहे । chi मुझसान जांगा यह गलत बोला यह दोनों देश एक दिन आजाद हुए थे आजाद पहरता उघ्राद नहाद जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्तिव निच्छेत है तो जो पेदा होता है वो मरेगा जरूर समझ में पूर क्यों है लेकिन इंडिया ने आप देखे वह मैंने फैक्षिंग अपनी कार्स की खुद से कह रहा है हम इंपोर्ट जादा तर कह रहे हैं यहां सुजूकी के आप य अब यहां आप देख लें जो जो बोल रहा है वो गारी नहीं पर्चेस कर सकता है अरे गबराना नहीं है तो आप यह देखना है तो फॉर यह अगो तब हमारे में पावर्ट थी यह चीज़ की लेकिन अब वह चीज नहीं है अच्छा यह बताएगा कि अगर हम भारत और प कि अग्यों की बड़ी तारीफ करें आप यह बोलती है भारत के वारे में कि वह आज इतना आगे कैसे बढ़े कि हर नाम वर शक्सित उनमें बहुत इंट्रॉस्टेट हैं सबसे पहले उनका एजुकेशन सिस्टम हमसे बहुत-बहुत बहुत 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 हैं इंडिया इं जलो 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 लेकिन हमारे हिंदुस्तान में चलती है खास थोर से ट्रकों के पीछे लिखी हुई होती है और आप लोगों ने भी जरूर देखी होगी उस पर लिखावव हता है जलो मगर प्यार से अगर आप लोगों ने भी ये कोट कई पर देखा है ट्रक के उपर तो शेर का नाम कमेंट शेक्षन में जरूर बताईए है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के बारे में क्या कहना चाहेंगे उसके बात मांक जकरबग भी वहां पर यहां पर जाते है जली ना तो क्या एसी चीजें हैं उनके पास जो उनको तरकी के तरफ लेकर चला गया आज इंवस्मन्ट क्योंग जा रही है सबसे पहले पढाय जो है वह इंपॉर्टन तिंग है इस तरह के इनोवेटव आइडियाज के लिए और हमारे हां यहां पे जो तालीम की शराइब बहुत कम है बहुत ज़्याला कम है और टेक्नोलोजी में हम बहुत मीचे हैं उनसे इसके लिए हमें पहले हमारे मुलक में खुशाली होगी हमारे आम आदमी के लिए बेतरी होगी तो आगे हमारी जनरेशन पाकिस्तान मिले जब तक हम एक अच्छा कंट्री नहीं दे सकते हमारे बचे कुछ भी निकसा बात तो बन्दें ने बिलकुल सही बोली है लेकिन तुम लोग जिहाद की शिक्षा भी तो तुम ही देते हो तुम ही तुम ही किताब हो में बच्चे को यह पढ़ाते हो कि अब मैं क्या बोलू मुलाना से सुन लो आपने फर्माया अगर काफरों से तालुक जरूरी भी है ना तो बस इतना ही है जैसे लेटरीन के अंदर जाना मजबूरी है इतने गलीच और गंदे शप्तों मेरे मुझे से निकलते भी शर्मा रहे हैं और ये जाहिल लोग उन पर अमल करते हैं लानत है तुम लोग के लानत इसलिए तुम्हारा मुल्क तुम्हारा माश्वरा ना तो कभी तरक्की किया था ना कभी करेगा मुझे ये बताएगा कि अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं हमारी कंट्री में कोई नाम और शक्सिताना पसंद क्यों नहीं करती है मुझे लगता है हमारी इमिज ऐसी बना दी गई है कि पाकिसी को भी सेफ नहीं लगता है नहीं बड़ी अच्छी बात कही यादा मैं सब्सक्राइब हमारे नहीं बाता है लोगों को आतंगवादी नजर आता है जिहादी नजर आता है पता नहीं कब फट जाए आये दिन तो पाकिस्तान में धमाके और होते हैं कौन आएगा तुम्हारे पाकिस्तान के अंदर थोड़े बहुत हिंदू शर्दाली अगर पाकिस्तान में जो पुराने मंदिर थे वह आना चाहेंगे भी तो उनको भी तुमने तोड़ दिया उनको फोड़ दिया घंडर में तब्दील कर दिया किसी ओपीस बना तो खौन आएगा तुम्हारे पाकिस्तान में चारो तरफ सुसाइट बंबर घूम रहे तुम्हारे बलुचिस्तान में कोई आजाद घूम नी सकता है पियो के पर तुमने चक्के चपे पर आर्मी बिठा रखी है क्या कर रहे हो आपने तक वीडियो को लाइक नी किया है सब्सक्राइब करो आप लोग अपना घाल रखें आपके लिए पाकिस्तान से लेटेड वीडियो लात रहे ता जय हिंद्वने मातराम जय शर्राम जय शर्राम जय शर्राम